स्वागत है दोस्तों आपका हमारी एकेडमी में। रीजनिंग हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अमूमन कॉम्पिटिटिव एग्जाम में रीजनिंग का बहुत रोल हो जाता है, तो रीजनिंग हम शुरू करने जा रहे हैं और लगातार हम रीजनिंग करते रहेंगे जब तक ये ख़त्म नहीं होती। पंद्रह बीस दिन में रीजनिंग ख़त्म हो जाएगी और आपको कंप्लीट समझ भी आ जाएगा और बड़ी आसान होती है और मार्क्स गेन करने के पॉइंट ऑफ व्यू बेहद इंपॉर्टेंट है। ग्रुप डी के एग्जाम से लेकर ग्रुप ए यानी आईएएस तक रीजनिंग का बड़ा रोल है, ये चीज़ का ध्यान रखना। शुरू कर रहे हैं आज क्लासिफिकेशन टेस्ट। क्लासिफिकेशन टेस्ट कर रहे हैं आज। क्लासिफिकेशन टेस्ट मतलब वर्गीकरण परीक्षण। वर्गीकरण परीक्षण है, वर्गीकरण परीक्षण। तो इस वर्गीकरण परीक्षण में क्या करेंगे हम लोग, हम लोग इसमें चार ऑप्शन दिए ही होते हैं रीजनिंग के क्वेश्चंस में भी। तो हमें कैसे वर्गीकृत करना है, ध्यान दीजिए, क्लासिफाई करना है, चार चीज़ें हैं। तो किसी वस्तु, अंक, स्थान, संख्या, अल्फाबेट्स को उसके आकार, प्रकार, गुण धर्म, रूप, रंग या अन्य किसी गुण के आधार पर जब हम वर्गीकृत करते हैं तो उसे वर्गीकरण टेस्ट के अंतर्गत पढ़ते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैंने लिखा यहाँ पे कि इनमें से जो वर्गीकृत की जो अलग है उसे बताइए, जो इनमें से अलग है। मैंने लिखा हरिद्वार, दूसरा मैंने लिखा मुरादाबाद, तीसरा मैंने लिखा चमोली और चौथा मैंने लिखा देहरादून। अब बताइए इसमें वर्गीकृत जो अलग है उसे बताइए इनमें से, तो अलग कौन सा है। देखिए ज़्यादातर हमें इसमें Uttarakhand के ज़िले दिख रहे हैं। मुरादाबाद एक ऐसा है जो उत्तर प्रदेश का जिला है, तो मुरादाबाद सीधे सीधे इसमें अलग हो जाएगा, तो मुरादाबाद राइट आंसर। इस तरीके से हमें देखना है, ध्यान दीजिएगा। या इस तरीके से हम लिखें, नेक्स्ट हमने लिखा, फर्स्ट हमने लिखा ए, सेकंड हमने लिखा डी, थर्ड लिखा ई और फोर्थ हमने लिखा फाई। अब बताइए इनमें से अलग कौन सा है, तो फाई अलग होगा क्योंकि ये तो इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स हैं। तो इस तरीके से हमें क्वेश्चंस को अलग अलग करना होता है। या हम एक क्वेश्चन इस तरीके से लिख सकते हैं कि इनमें से अलग बताइए, प्रकाशक है, ठीक है, दूसरा मुद्रक है, तीसरा संपादक है और चौथा है मासिक पत्र।
तो ध्यान दीजिएगा, अब आपको इनमें से अलग बताना है। तो मासिक पत्र इसमें अलग है, कैसे? क्योंकि प्रकाशक, मुद्रक और संपादक तो होते ही हैं किसी पत्र के, और मासिक पत्र तो एक सॉफ्ट कॉपी है, ये जबकि इंसान होते हैं कोई और ये पेपर होता है। तो इस तरीके से हम अलग कर सकते हैं इनको। तो बहुत सारे अभी कुछ एग्जाम्पल हम इन पे देखेंगे जो बेहद इंपॉर्टेंट है और एक अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए कि कैसे हमें वर्गीकृत करना है, तो ये भी ध्यान रखना है। तो साथियों ये कुछ क्वेश्चन हैं वर्गीकरण परीक्षण के, इन पर हम बात करेंगे और आपको वर्गीकरण परीक्षण एक तरीके से कंप्लीटली समझ में आ जाएगा। तो ध्यान से देखिएगा, हमें बताना है कि इन तीनों में से तीन किसी न किसी प्रकार एक दूसरे एक समूह बनाते हैं, एक दूसरे से संबंधित हैं, इनमें से कौन सा ऐसा है जो अन्य तीन से भिन्न है। क्वेश्चन भी ऐसे ही बनेगा आपके एग्जाम में। और एक क्वेश्चन रीजनिंग का अगर आपका सिलेबस है तो एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट बनेगा, मिनिमम एक क्वेश्चन ज़्यादा बनेंगे। तो पहले सवाल पे चलते हैं, इनमें से भिन्न कौन सा है। तो देखिए पेड़ है, जड़ है, तना है और पत्ती है। तो ध्यान दीजिएगा कि जड़, तना और पत्ती तो पेड़ के भाग होते हैं, और पेड़ तो पूरा इसमें समाहित है, तो पेड़ अलग होगा क्योंकि ये पेड़ के भाग हैं और ये पूरा पेड़ की बात हो रही है। अगला, अखबार, रेडियो, टीवी, फ्रिज। तो ध्यान दीजिएगा, अखबार, रेडियो और टीवी और फ्रिज में कौन सा सबसे अलग है। ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट बात है कि इन तीनों में सबसे अलग कौन सा है। तो ध्यान दीजिएगा, अखबार, रेडियो और टीवी ये तीनों समाचार के माध्यम हैं, तो फ्रिज जो है वो सबसे अलग होगा इनमें, क्योंकि फ्रिज रेफ्रिजरेटर, ठीक है ना। तो तीसरा जो इसमें दिया गया है कि जनवरी, मार्च, अप्रैल, मई, तो इनमें से कौन अलग है जो समूह नहीं बनाता। तो जनवरी देखिए, अगर दिनों की बात करें तो जनवरी जाता है इकतीस, मार्च भी जाता है इकतीस, लेकिन अप्रैल जाता है तीस और मई भी इकतीस दिन का होता है। तो फिर अप्रैल इसमें अलग हुआ क्योंकि तीस दिन का जा रहा है, ठीक है। चौथे पे आ जाओ, ए बी सी ठीक है, एफ जी एच ठीक है, आई के एल, पी क्यू आर। तो सीधे सीधे जब ऑप्शन देखोगे तो एक चीज तो आपको समझ आ जाएगी कुछ डिफरेंस वाली। तो ए बी सी लगातार हैं अल्फाबेट्स, एफ जी एच भी लगातार है, पी क्यू आर भी लगातार है, लेकिन आई के एल नहीं है, जे के एल होता तो बनता। तो सी इसमें होगा ऑप्शन। पांचवा ए ऑप्शन है four eight twenty seven sixty four, चार आठ सत्ताईस चौंसठ। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर चूंकि वर्ग के रूप में या घन के रूप में दिख रहा है, तो देखिए चार को लिख सकते हैं हम दो का वर्ग चार, आठ को लिख सकते हैं दो का क्यूब, दो दुना चार दुना आठ, सत्ताईस को लिख सकते हैं तीन का क्यूब, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, और चौंसठ को लिख सकते हैं चार का क्यूब, ठीक है, और आठ का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, लेकिन क्यूब वाले जो हैं वो ज़्यादा हैं और स्क्वायर वाला एक ही है, तो फिर ये तीनों तो क्यूब हो जाएंगे, ये दो का, ये तीन का और ये छः, छः का, सॉरी चार का, चार का क्यूब हो जाएगा, ये चार चौको सोलह चौको चौंसठ, लेकिन ये दो का वर्ग है इसलिए ये अलग होगा। नेक्स्ट देखिए, 121, 221, ठीक है, 325, 425, 516, 616, 724, 834। तो ध्यान दीजिएगा हो क्या रहा है, 121 से 221 आ रहा है, सिर्फ इसमें चेंज आ रहा है, एक की जगह दो हो जा रहा है, तीन की जगह चार हो रहा है, बाकी तो सेम है ना, 325, 425, 516, 616, बाकी सेम है, सिर्फ एक पहली जो अंक है वो बढ़ रहा है। तो 724, 834, ये तो बढ़ रहा है लेकिन यहाँ भी बढ़ रहा है, तो ये अलग होगा इससे, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट है मृत्यु रोग, ठीक है, दूध मक्खन, अंगूर मदिरा, जल ऑक्सीजन। तो ध्यान दीजिएगा, रोग के कारण मृत्यु होती है, ठीक है ना, लेकिन दूध से मक्खन बनता है, ध्यान दीजिएगा, अंगूर से मदिरा बनता है, जल से ऑक्सीजन मिलता है। तो पहला इसमें जो होगा जो समूह में नहीं आता, क्योंकि मृत्यु से रोग नहीं होती है ना, रोग से मृत्यु होता है, उल्टा दिया है। अगला आठवां देख लीजिएगा, 121 दिया है, 231 दिया है, 331 दिया है और 451 दिया है। तो इस तरीके के जो क्वेश्चन है इसमें ये तो भाग वाला होता है, ठीक है ना, भाग वाला इसमें ज़्यादातर होता है, या किसी का ये भाग वाले ही ज़्यादा होते हैं जो बड़े वाले दिए रहते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, क्योंकि 121 11 का स्क्वायर होता है, ठीक है ना, तो 11 से भाग हो रहा है ये, ठीक है। इनको देखते हैं ये 11 से भाग हो रहे कि नहीं हो रहे। तो 11 से भाग का मैंने तरीका बताया था ना, 11 से भाग का क्या तरीका था कि जो सम स्थान है 2 3 1 लिया हमने, तो सम विषम स्थानों का योग कर लो, ठीक है ना, दो प्लस एक तीन और सम स्थान एक ही है तो तीन, और इनका अंतर कर लो, ठीक है, शून्य आया तो इसका मतलब 11 से भाग हुआ, बताया था ना, या तो शून्य आए या तो 11 से भाग होने वाली संख्या है, तो शून्य होने पे ये भी 11 से भाग होगा। इसको भी देख लीजिए, तीन और एक चार, ध्यान दीजिएगा, तीन और एक चार, थ्री थ्री वन, समस्थानों का योग तीन और एक चार हो जाएगा और तीन का तीन माइनस कर लो, तो ये भाग नहीं हो रहा है ग्यारह से। और क्या देखते हैं लास्ट वाला हो रहा है, तो चार और एक पाँच हो जाएगा और माइनस पाँच, और ये भी शून्य हो रहा है, तो यानी तीसरा होगा ये ग्यारह से भाग नहीं होने वाले हैं। ध्यान दीजिएगा, ये ग्यारह से भाग नहीं होने वाला है, बाकी तीनों ग्यारह से भाग हो रहा है, ठीक है। नाइन्थ पे चलते हैं, एन फोर्टीन, N fourteen, Q sixteen और एस है नाइनटीन। ध्यान दीजिएगा, Q N fourteen, Q sixteen, S nineteen और के इलेवन। तो ध्यान दीजिएगा, इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स हैं और नंबर भी दिया है। तो पहली नज़र ये देखनी है कि इनका जो सीक्वेंस है इंग्लिश में वही है क्या। एन फोर्टीन नंबर पे होता है, आप गिनती कर लीजिए, ठीक है। एस नाइनटीन नंबर पे होता है, काउंट कर लीजिए, इसे बताएंगे अगले चैप्टर में। के ग्यारहवें नंबर पे होता है, इसे भी देख लीजिए। लेकिन क्यू सिक्सटीन नंबर पे नहीं होता है। एन अगर फोर्टीन पे है तो एम होगा कितने नंबर पे, फिफ्टीन। एन के बाद, सॉरी, एन के बाद होगा ओ, ओ होगा सिक्सटीन, फिफ्टीन नंबर पे, पी होगा सिक्सटीन नंबर पे, क्यू होगा सेवनटीन नंबर पे। ध्यान दीजिएगा, तो सेवनटीन होना चाहिए था, तो ये अलग है इनमें, इंपॉर्टेंट बात है। दसवां क्वेश्चन देख लेते हैं, आखिरी क्वेश्चन जो है, आलू, प्याज, गाजर और गोभी। तो सीधे सीधे आपको दिख रहा होगा कि आलू ज़मीन के नीचे उगता है, प्याज भी ज़मीन के नीचे उगता है, गाजर भी ज़मीन के नीचे उगता है, जबकि गोभी ज़मीन के ऊपर उगती है। तो ये सीधे सीधे अलग हो जाएगा। तो साथियों, इस तरीके से हम वर्गीकृत कर सकते हैं। आपको कैसा लगा, और यदि आप और क्वेश्चंस इसमें चाह रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा, और यदि कोई प्रॉब्लम है और इस वर्गीकरण परीक्षण से संबंधित तो कमेंट कीजिएगा।